हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग एकदम बढ़िया होंगे। दोस्तों, आज हमारे सामने खड़ी है Tata Nexon EV facelift 2023 और वेरिएंट की बात करें तो ये आपका टॉप मॉडल है Empowered Plus. प्राइस पड़ेगी 19.94 लाख एक्स शोरूम और जाएगी 21.75 लाख ऑन रोड ग्वालियर में। Nexon EV में अब आपको बहुत सारे चेंजेस इंटीरियर, एक्सटीरियर और परफॉर्मेंस में देखने को मिलेंगे और यही आज की इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। शुरुआत करेंगे इसके की फॉब से। तो यहाँ पे आपको देख लो कुछ इस तरह की मिलती है जिसमें lock unlock, follow me headlamp और बूट रिलीज का बटन आपको देखने को मिलता है। पीछे आपको टाटा का लोगो है और दोनों आपकी स्मार्ट कीज़ हैं। फ्रंट प्रोफाइल की बात करें तो कुछ इस तरह की फ्रंट प्रोफाइल आपको यहाँ पे ऑफर करी जाती है। गाड़ी की कुल चौड़ाई है 1811 mm की। बीच में आप टाटा का लोगो देख सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे आपको एलईडी डीआरएल्स पूरा फ्रंट बोनेट पे रन करते हुए देखने को मिलेगी, जो काफ़ी बढ़िया लगती है। नीचे आपको यहाँ पे कैमरा देखने को मिलता है। नंबर प्लेट की आप पोजीशनिंग देख सकते हैं और ग्रिल देखिए, एकदम अलग टाइप की आपको यहाँ पे रेडिएटर ग्रिल देखने को मिलती है और बहुत बढ़िया, बहुत ही अट्रैक्टिव आपको फील होती है। ये रही कार की अंडर बॉडी और ग्राउंड क्लियरेंस आपको 190 mm का यहाँ पे ऑफर किया जाता है दोस्तों। बाकी ये देख सकते हैं यहाँ पे आपको दो पार्किंग सेंसर्स ऑफर किए जाते हैं। ये रही आपके टो हुक की पोजीशन। बात कर ली जाए लाइट सेटअप की तो ये रहे आपके एलईडी डीआरएल्स प्लस इंडिकेटर्स आपके यहाँ तक एक्सटेंड होते हैं। नीचे आपको प्रोजेक्टर एलईडी का हेडलैम्प्स का सेटअप मिलेगा, देख लीजिए। और वहीं नीचे आपको फॉग लैम्प भी एलईडी में ही ऑफर किए जाते हैं। बाकी आप देख लीजिए यहाँ पे कुछ आपको वर्किंग वेंट्स जैसा देखने को मिलता है जो फंक्शनल है। तो ये रही आपके कुछ इस तरह की फ्रंट प्रोफाइल देखने को मिलती है, काफ़ी बढ़िया bold muscular front profile offer करी जाती है। बॉडी लाइन पे आप देख सकते हैं काफ़ी सारे क्रीचेज आपको देखने को मिलेंगे और जो इसकी वजह से आपकी ये जो फ्रंट लुक है ना काफ़ी एडवांस फील होती है। फ्रेमलेस आपको वाइपर्स देखने को मिलते हैं। सबसे बढ़िया बात है कि यहाँ पे आपको automatic rain sensing wiper offer किए जाते हैं। और क्या चाहिए आपको यार, फ्रेमलेस, ऑटोमेटिक रेन सेंसिंग सब कुछ तो आपको दे ही दिया है। ये रही आपकी साइड प्रोफाइल, कुछ इस तरह से देखने को मिलती है। गाड़ी की कुल लंबाई 3994 mm की आपको ऑफर करी जाती है। थोड़े बहुत क्रीचेज आप साइड प्रोफाइल में भी देख पाएंगे जो इसको मस्कुलर लुक प्रोवाइड करते हैं। फ्रंट टायर्स की बात करी जाए तो यहाँ पे आपको 215 60 आर सोलह इंचेस का डायमंड कट अलॉयज डुअल टोन में देखने को मिलता है। फ्रंट और रियर आपको चारों में डिस्क ब्रेक्स ऑफर किए जाते हैं और अलॉयज आप देख सकते हैं एकदम नए कर दिए हैं, एकदम बदल दिए गए हैं, जो काफ़ी बढ़िया लगते हैं। टायर आपके एमआरएफ के यहाँ पे ऑफर किए जाते हैं दोस्तों। Wheel arches matte black finish में आपको देखने को मिलते हैं। साइड क्लैडिंग में आप देखिए यहाँ पे आपको ईवी की बैजिंग मिलेगी, ब्लैक कलर की स्ट्रिप मिलती है साइड क्लैडिंग में जो काफ़ी बढ़िया लगती है। रियर में देख लीजिए आपको रियर में भी यहाँ पे डिस्क ब्रेक देखने को मिलते हैं गाइज। बाकी ये रहा आपका rear suspension, glossy black finish में आपको यहाँ पे ओ आर वी एम्स देखने को मिलते हैं। उसी पे ऊपर टर्न इंडिकेटर इंटीग्रेटेड है जो कि एलईडी में है गाइज। वहीं नीचे जाएंगे तो आपको यहाँ पे 360 डिग्री कैमरा इस वेरिएंट में, बेसिकली टॉप वेरिएंट में ऑफर किया जाता है। ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में ये पूरा पोर्शन नॉर्मली क्रोम में दिया जाता था, ये अब आपको ग्लॉसी ब्लैक में देखने को मिलता है। रूफ रेल्स आपको सिल्वर कलर में ऑफर करी जाती हैं।
पिलर्स आपके मैट ब्लैक फिनिश में देखने को मिलते हैं। साथ ही साथ ये देखिए यहाँ पे आपको सनरूफ ऑफर करी जाती है दोस्तों। ये रही कार की साइड प्रोफाइल, आपको कैसी लगी कमेंट्स में जरूर बताइएगा। अभी आप देख रहे हैं इसकी rear profile plus side profile, काफ़ी सारे चेंजेस देखने को मिलते हैं और पहले से काफ़ी अच्छी लगती है। बाकी यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे आपको फ्यूल देखने को मिलता है, जहाँ पे आपको पेट्रोल की जगह अब चार्जिंग पोर्ट्स ऑफर किए जाते हैं। और ये आपका ना लॉन्ग रेंज वाला वर्जन है, जिसमें आपको 40.5 किलोवाट आवर की बैटरी, लिथियम आयन बैटरी यहाँ पे आपको देखने को मिलती है। चलिए बात कर लेते हैं इस कार के रियर प्रोफाइल की। तो देख सकते हैं काफ़ी अट्रैक्टिव सी रियर प्रोफाइल आपको ऑफर करी जाती है, जहाँ पे आपको 1616 mm की ऊंचाई मिलती है, बीच में टाटा का लोगो, एलईडी स्ट्रिप देख सकते हैं, कनेक्टिंग टेल लाइट्स यहाँ पे आपको देखने को मिलती हैं। वहीं पे इंडिकेटर वगैरह सब कुछ आप आपको ना एलईडी में ही ऑफर किया जाता है। टाटा के लोगो के साथ नीचे आपको 360 डिग्री कैमरा, nexon EV की बैजिंग, बम्पर आपका मैट ब्लैक फिनिश में देखने को मिलता है, स्किड प्लेट सिल्वर कलर में है। ये आपके दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स ऑफर किए जाते हैं। और ये रही अंडर बॉडी, कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे देखने को मिलती है गाइज। ये रिफ्लेक्टर्स यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं। रियर प्रोफाइल के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट्स में जरूर बताइएगा। देख लीजिए वाइपर आपको नहीं दिखेगा, लेकिन वाइपर छुपा के रखा गया है। डिफॉगर लाइंस आपको क्लियर दिख रही होंगी। ऊपर ये रहे आपके स्पॉयलर्स। बाकी ये देखिए, मैं बता रहा था ना आपको, यहाँ पे वाइपर्स एकदम बढ़िया से छुपा दिए गए हैं। कुछ कुछ फीचर्स आपको ऐसे दिए हैं ना, जैसे ये वाला फीचर है, ये आपको केवल महंगी महंगी गाड़ियों में ही देखने को मिलते हैं अब फोर्टी लैक्स, लेकिन दे दिया है इसमें काफ़ी बढ़िया है। और रियर प्रोफाइल एकदम गजब सी, अब पहले से तो बहुत ही बढ़िया रियर प्रोफाइल अब मेरे को पर्सनली फील होती है। चलिए बात कर लेते हैं इस कार के बूट स्पेस की। तो आप यहाँ ध्यान देंगे तो आपको जो नंबर प्लेट के लिए लाइट दी गई है वो आपकी एलईडी में यहाँ पे ऑफर करी जाती है। ग्रैब हैंडल्स देख सकते हैं यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं। और बूट स्पेस की बात करी जाए तो देख लीजिए कुछ इस तरह से आपको 350 लीटर का बूट स्पेस यहाँ पे ऑफर किया जाता है। बाकी आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का लेआउट है। चार्जिंग किट वगैरह आपको देखने को मिलती है। टायर मोबिलिटी किट आपको ऑफर करी जाती है। JBL के आपको सब वूफर्स देखने को मिलते हैं। ऊपर आपको एक हेलोजन में केबिन लाइट ऑफर करी जाती है, दो ग्रोसरी हुक तीन तीन किलो लोड कैपेसिटी के साथ। इधर भी आपको एक चार्जिंग पॉइंट, पता नहीं है कैसे खुलेगा, चेकआउट करेंगे बता देंगे। बाकी दो इधर भी ग्रोसरी हुक मिलते हैं आपको तीन तीन किलो लोड कैपेसिटी के साथ। टायर मोबिलिटी किट ऑफर करी जाती है। इसके साथ आपको ये 7.2 किलो वाट का AC wall box charger offer किया जाता है। आपके स्पेयर टायर की बात करी जाए तो ये देख लीजिए स्टील व्हील्स में आपको यहाँ पे स्पेयर टायर देखने को मिलता है। साइज आपका सेम 16 इंचेस का है, एकदम सेम साइज का है। सबसे बढ़िया बात है रियर की सीट आपको 60-40 स्प्लिट में देखने को मिलती है। तो ये रहा आपका कंप्लीट बूट स्पेस। चलिए इसको बंद कर देते हैं, चलते हैं गाड़ी के अंदर और वहां देखते हैं क्या क्या फीचर्स ऑफर किए जाते हैं। यहाँ पे आपको बॉडी कलर में डोर हैंडल्स मिलते हैं, रिक्वेस्ट सेंसर और की होल यहाँ पे आपको देखने को मिलता है दोस्तों। डोर पैनल ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह से ओपन होता है। डुअल टोन में आपको यहाँ पे डोर पैनल और कंप्लीट इंटीरियर देखने को मिलता है गाइस। ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में भी काफ़ी सारा पोर्शन ऑफर किया जाता है। ये वाला आपका सॉफ्ट पोर्शन है, ऊपर जाएंगे तो ये आपका हार्ड है। बाकी ये देख लीजिए आपके पावर विंडो के कंट्रोल्स कुछ इस तरह से देखने को मिलते हैं। ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में ये पोर्शन काफ़ी बढ़िया लगता है दोस्तों। क्रोम में आपका ये लॉक अनलॉक का सिस्टम, ट्विटर का पोजीशन, JBL के आपको यहाँ पे चार स्पीकर्स देखने को मिलते हैं।
बॉटल होल्डर, अम्ब्रेला होल्डर देखने को मिलता है। साथ में आपको यहाँ पे लाइट ऑफर करी जाती है। ये रहे आपके ओ आर वी एम्स के कंट्रोल, आप इसको इलेक्ट्रिकली एडजस्ट कर पाएंगे। ड्राइवर सीट आपको यहाँ पे मैनुअल एडजस्टमेंट के साथ ऑफर करी जाती है। इलेक्ट्रिकल एडजस्टमेंट दिया जा सकता था लेकिन कोई बात नहीं। साथ ही साथ आपको यहाँ पे वेंटिलेटेड सीट्स के फंक्शन देखने को मिलते हैं दोस्तों। लेदरेट अपहोल्स्ट्री में यहाँ पे आपको सीट्स ऑफर करी जाती हैं। ये रहे आपके एक्सीलेटर और ब्रेक, साथ में आपका डेड पैडल, एसी के वेंट्स, और ये देख लीजिए कुछ आपको इस तरह का टेक्सचर एलिमेंट यहाँ पे देखने को मिलता है। काफ़ी यूनिक और काफ़ी अलग सा है, कुछ लोग को पसंद आएगा, कुछ लोग को पसंद नहीं आएगा। चलिए अंदर ही बैठ के देख लेते हैं। तो आप देखिए यहाँ पे ना आपको डुअल टोन में कंप्लीट इंटीरियर्स देखने को मिलेगा और पुरानी वाली नेक्सॉन से तो एकदम ही आपको सारा कुछ यहाँ पे चेंज कर दिया गया है, जो सीरियसली में अब आपको काफ़ी पसंद आने वाला है। तो आप देख ही सकते हैं यहाँ पे आपको ब्लैक और बीच कलर का इंटीरियर आपको ऑफर किया जाता है और बहुत सारे यहाँ पे आपको चेंजेस देखने को मिलेंगे। और चलिए शुरुआत करते हैं स्टीयरिंग व्हील से। टू स्पोक स्टीयरिंग व्हील आपको देखने को मिलता है। डुअल टोन में आपको लेदर रैपिंग यहाँ पे देखने को मिलती है दोस्तों, जो काफ़ी प्रीमियम फिनिश में देखने को मिलेगी आपको। बीच में आपको छोटी सी स्क्रीन देखने को मिलती है जहाँ पे आपको टाटा का लोगो ऑफर किया जाता है। ये थोड़ा सा अटपटा भी लग रहा है, थोड़ा सा यूनिक भी लग रहा है, अपनी अपनी चॉइस हो सकती है। ये सारे आपके इंफोटेनमेंट स्क्रीन के कंट्रोल, वॉल्यूम प्लस माइनस हो गया, वॉइस फंक्शन हो गया, सब कुछ यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। राइट साइड में आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको क्रूज कंट्रोल देखने को मिलता है। स्टीयरिंग कॉलम की बात करी जाए तो ये आपको टिल्ट और टेलीस्कोपिक सपोर्ट के साथ ऑफर किया जाता है। बाकी ये देख लीजिए, ये रहे आपके ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स के कंट्रोल, साथ ही साथ आपको यहाँ पे हेडलाइट लेवलर भी देखने को मिलता है दोस्तों। वहीं दूसरी तरफ जाएंगे लेफ्ट साइड में तो यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक रेन सेंसिंग वाइपर्स के कंट्रोल देखने को मिलते हैं। ये जो पैडल शिफ्टर्स टाइप दिख रहे हैं ना, ये आपके रीजन मोड्स के हैं, प्लस और माइनस देख लीजिए, दोनों तरफ आपको ये रीजन मोड्स के शिफ्टर्स देखने को मिलते हैं गाइज। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करी जाए तो यहाँ पे आपको 10.25 इंचेस का डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलता है। अब आप देख ही सकते हैं कि ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पहले से ज़्यादा कितना अच्छा लग रहा है अब, और सारी इन्फॉर्मेशन अब आपको डिजिटल फॉर्म में यहाँ पे देखने को मिलेगी गाइज। इंफोटेनमेंट स्क्रीन की बात करी जाए तो अब आपको यहाँ पे देखो बड़ी इंफोटेनमेंट स्क्रीन दे दी गई है, 12.3 इंचेस की इंफोटेनमेंट स्क्रीन अब आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले वगैरह सब कुछ सपोर्ट करती है। टच रिस्पॉन्स काफ़ी बढ़िया है आपका, ठीक है। बाकी देखो वॉइस फंक्शंस और यहाँ पे आपको कनेक्टेड कार ऐप्स आपको सारे यहाँ पे देखने को मिलते हैं दोस्तों। नीचे आपको एसी के वेंट्स ऑफर किए जाते हैं और थोड़ा सा उसमें क्रोम का यूज़ देखने को मिलेगा। बाकी ये वाला पोर्शन आप देख रहे हो ना व्हाइट कलर में काफ़ी बढ़िया लग रहा है ब्लू स्टिचेस के साथ। थोड़ा सा ये टेक्सचर्ड पोर्शन आपको देखने को मिलेगा। व्हाइट वाला पोर्शन आपका सॉफ्ट टच में है। इधर आपको इग्निशन स्टार्ट स्टॉप स्विच का देखने को मिलता है बटन। नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल देखने को मिलेगा और अब ये ना आपका पूरा कंप्लीट टच पैनल में कन्वर्ट कर दिया गया है। टॉगल स्विचेस जो दिए हैं वो आपको फ़ैन की स्पीड कम और ज़्यादा करने के लिए दिए हैं। साथ ही साथ यहाँ से देख लीजिए, ये बटन दबाएंगे तो आपको 360 डिग्री कैमरे का व्यू ऑफर किया जाता है यहाँ पे।
तो 360 डिग्री कैमरा है जिसको आप 2D, 3D किसी भी एंगल से अपनी कार को देख सकते हैं, जो काफ़ी बढ़िया लगता है। क्लैरिटी आप देख ही सकते हैं, काफ़ी बढ़िया क्लैरिटी के साथ अभी आपको ऑफर किया जाता है गाइज। लॉक अनलॉक का बटन भी आपको यहीं मिलेगा, बूट ओपन का बटन भी यहीं मिलेगा, हैजार्ड की light, hill descent control, fog lamp का कंट्रोल, सब कुछ आपको यहीं पे देखने को मिलता है दोस्तों। 12 वोल्ट का एक सॉकेट, एक यूएसबी पोर्ट और एक आपका टाइप सी पोर्ट 45 वाट का। बाकी ये देख सकते हैं ये आपका गियर नॉब है और कितना ही प्रीमियम लग रहा है ये। बाकी ये रहे आपके ड्राइव मोड्स, सिटी, इको और स्पोर्ट्स मोड यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं। स्पोर्ट्स मोड में थोड़ी सी रेंज कम हो जाती है गाइज। बाकी ये रहे electronic parking brakes, auto hold का फंक्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। नीचे आएंगे थोड़ा सा तो आपको यहाँ पे देखो वायरलेस चार्जिंग ऑफर करी जाती है और पोजीशन काफ़ी बढ़िया है। आर्म रेस्ट आपका सॉफ्ट में है, स्लाइडिंग नहीं है लेकिन सॉफ्ट है। ब्लू स्टिचेस आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी और इतना स्पेस नीचे आपको यहाँ पे बन जाता है, काफ़ी सारा स्पेस आपको यहाँ पे बना हुआ है। बाकी दो एडजस्टेबल यहाँ पे आपको हेडरेस्ट देखने को मिलते हैं फ्रंट के दोनों सीट्स के लिए। बाकी ग्लव बॉक्स की बात करें तो देख लीजिए आपको यहाँ पे soft open glove box offer किया जाता है, काफ़ी डीप है और अच्छी बात यह है कि आपको एक कूल्ड है प्लस लाइट भी ऑफर करी जाती है। बाकी ये देख लीजिए ये रहे आपके auto dimming day night I R V Ms, cabin light आपको यहाँ पे एलईडी में देखने को मिलती है। ये रहे आपके एसओएस के बटन, इन केस इमरजेंसी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो दोस्तों। माइक्रोफोन की प्लेसमेंट देखने को मिलती है। यहाँ पे ड्राइवर साइड में आपको कोई भी वैनिटी मिरर देखने को नहीं मिलेगा गाइज। वहीं पे दूसरी साइड में आपको वैनिटी मिरर देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पे भी लाइट ऑफर नहीं करी जाती है दोस्तों। इस वेरिएंट में आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको सनरूफ देखने को मिलती है और ये रहे आपके सनरूफ के controls, one touch open sunroof और वन टच क्लोज सनरूफ आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। और देख लीजिए कुछ इतना खुलता है। एंटी पिंच फीचर की बात करी जाए तो काफ़ी बढ़िया से एंटी पिंच फीचर इसका काम कर रहा है दोस्तों। तो ये रहा आपका कंप्लीट फ्रंट डैशबोर्ड, कैसा लगा कमेंट्स में जरूर बताइएगा। अब चलते हैं सेकंड रो में, वहाँ के सीटिंग कंफर्ट की बात कर लेते हैं। यहाँ पे आपको 50 लाख कार सोल्ड का एम्बलम देखने को मिलेगा। वहीं नीचे बॉडी कलर में आपको डोर हैंडल्स, सेकंड रो के डोर पैनल आप में कोई चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा, सेम आपका ब्लैक एंड बीच कलर में है। एडिशनल केवल आपका चाइल्ड लॉक फीचर दिया है। बाहर से देखेंगे तो कुछ इस तरह का आपको प्रीमियम इंटीरियर देखने को मिलेगा और डैशबोर्ड देखेंगे तो सेकंड रो से कुछ इस तरह से आपको डैशबोर्ड ऑफर किया जाता है दोस्तों। वही नीचे यहाँ पे आपको एसी के वेंट्स, एक टाइप सी पोर्ट देखने को मिलता है और एसी के वेंट्स का ना कंट्रोल नहीं है, एयर फ्लो कंट्रोल नहीं है। ड्राइवर सीट काफ़ी पीछे कर रखी है, लेकिन फिर भी आपको यहाँ ना काफ़ी बढ़िया लेग रूम, नी रूम और थाई सपोर्ट ऑफर किया जाता है। हेडरेस्ट देख लीजिए, कुछ इस तरह से आपको देख लो हेडरेस्ट देखने को मिलता है और कितना ही प्रीमियम और कितना ही बढ़िया लग रहा है। नॉर्मल हेडरेस्ट इससे छोटे होते हैं, बाकी सनरूफ के साथ आपको कुछ इस तरह से नज़ारा देखने को मिलेगा। केबिन लाइट आपको केवल फ्रंट में देखने को मिलती है, सेकंड रो में कोई भी केबिन लाइट नहीं है। Grab handles with coat hook hanger आपको इधर देखने को मिलता है और सॉफ्ट क्लोजिंग है, जो काफ़ी बढ़िया बात है। बाकी सीट्स की बात करें तो यहाँ पे आपको 60-40 स्प्लिट में सीट देखने को मिलेंगी। दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट ऑफर किए जाते हैं, ब्लैक और बीच कलर का आपको यहाँ पे कॉम्बिनेशन देखने को मिलेगा। आर्मरेस्ट और कप होल्डर आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। यहाँ पे आप एयरबैग की बैजिंग देख सकते हैं।
तीनों पैसेंजर्स के लिए आपको यहाँ पे सीट बेल्ट ऑफर करी जाती है, साथ ही साथ आइसोफिक्स चाइल्ड माउंट देखने को मिलता है गाइज। और ये रहा आपका कंप्लीट इंटीरियर, कैसा लगा कमेंट्स में जरूर बताइएगा। Last but not the least बात कर लेते हैं इसके इंजन बे की। Tata Nexon EV का ये आपका ना टॉप मॉडल है, लॉन्ग रेंज वाला। इसमें आपको 40.5 किलोवाट आवर का बैटरी पैक देखने को मिलेगा, जो आपको 142 bhp की पावर और 215 न्यूटन मीटर का टॉर्क देगा। लिथियम आयन बैटरीज यूज हुई है, रेंज आपकी चार सौ पैंसठ किलोमीटर की बताई जाती है। चार्जिंग ऑप्शन बता दूं आपको, देखो एक तो 3.3 किलोवाट का एसी चार्जर मिलता है, 7.2 किलोवाट का एसी चार्जर मिलता है और डीसी चार्जर मिलता है। इस कार के साथ आपको 7.2 किलोवाट का एसी चार्जर देखने को मिलता है। 6 घंटे में आपकी गाड़ी को 10% से 100% ले जाएगा। लेकिन अगर आप 50 किलोवाट डीसी फास्ट चार्जर से यूज़ करते हैं तो 56 मिनट में आपकी गाड़ी फुल चार्ज हो जाएगी दोस्तों। तो दोस्तों ये थी आपकी Tata Nexon EV का सबसे top model empowered plus 21.75 lakh on road इसका प्राइस है। कैसे लगा कमेंट्स में जरूर बताएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।